कर्मयोगी फाउंडेशन ने इकहत्तर गरीब और जरूरतमंद महिलाओं को साड़ी दान करके बड़े उत्साह के साथ मकर संक्रांति मनाई, जो एक घर बनाने के लिए अमीरों के घरों में बर्तन धोकर जीवन यापन कर रहे थे। बुट्टीबोरी की कुल इकहत्तर गरीब महिलाएं nagpur के इकसठ, धामनगांव रेलवे की पाँच, अमरावती की पाँच और बुल्ढाना की पाँच, जो मकर संक्रांति को नए साल का पहला त्योहार घोषित करने के लिए 24 तारीख रविवार को अन्य लोगों के घरों में जाती है, बर्तन धो रहे हैं, झाड़ू पोछा कर रहे हैं और चूड़ियां देकर कर्मयोगी फाउंडेशन द्वारा गरीब महिलाओं की ओटी को भरकर सम्मानित किया गया। अमिया सेलिब्रेशन हॉल बुट्टीबोरी में आयोजित इस कार्यक्रम का उद्घाटन विशेष रूप से किया गया था। पार्वतीबाई पारसे और सरोज कोहले भी अध्यक्ष थे। nagpur जिला परिषद के सदस्य वृंदा नागपुरे, ब्राह्मणी गांव के सरपंच मधुरिताई घोड़मारे, पूर्व पीएस सदस्य उर्मिला मिलमिले, सामाजिक कार्यकर्ता कल्पना लिखर, कर्मयोगी फाउंडेशन के कार्यकारी अध्यक्ष वर्षा पारसे और अन्य मुख्य अतिथि के रूप में मंच पर उपस्थित थे। इस अवसर पर सभी विशिष्ट अतिथियों का भारतीय संस्कृति के अनुसार गुलाब और तिल से स्वागत किया गया। दर्शकों का मार्गदर्शन करते हुए जीपी सदस्य वृंदा नागपुरे ने कहा कि जहां एक अच्छी अच्छी मंडली नहीं पहुंच सकती है और ग्राम पंचायत नहीं जा सकती है, यह असंभव काम करने के लिए किमाया कर्मयोगी फाउंडेशन में है। कर्मयोगी फाउंडेशन जमीनी स्तर पर महिलाओं के चेहरे पर मुस्कान लाने के लिए काम कर रहा है। ब्राह्मणी सरपंच माधुरी घोड़मारे ने कहा कि कर्मयोगी फाउंडेशन आप सभी की कल्पना से परे काम कर रहा है। कर्मयोगी फाउंडेशन ने हमारे गांव के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। कोई सोच भी नहीं सकता था कि भविष्य में इन महिलाओं को बर्तन धोने, झाड़ू पोछा करने और खाना पकाने के लिए इतना सम्मान दिया जाएगा। केवल कर्मयोगी फाउंडेशन ही ऐसा कर सकता है। कर्मयोगी फाउंडेशन के अध्यक्ष पंकज ठाकरे ने कहा कि जैसा कि गाडगे बाबा ने हमें बताया है कि भगवान केवल इस गरीब मंडली में देखे जाते हैं। हम इस गतिविधि को कई दिनों से चला रहे, उद्देश्य सम्मान है। भविष्य में विदर्भ में किसी भी गरीब ताई को दूसरे की साड़ी के लिए पूछना नहीं होगा। मैं विदर्भ के निचले भाग के एक व्यक्ति के चेहरे पर मुस्कान लाना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि इस कार्यक्रम में मौजूद माताओं ने खुशी के आंसू नहीं बहाए और किसी ने हमें इतना अच्छा नहीं दिया। कर्मयोगी फाउंडेशन ने इस आयोजन में शामिल होने वाले सभाओं के लिए एक सुंदर नाश्ते की व्यवस्था की थी। कार्यक्रम का संचालन कर्मयोगी फाउंडेशन की कार्यकारी अध्यक्ष वर्षा पारसे ने किया और संचालन प्रवीण ठाकरे ने किया। कर्मयोगी फाउंडेशन के मार्गदर्शक तुलसीदास जी भनकर ने धन्यवाद ज्ञापन किया। Bureau report, INBCN news.